हेलो एड़ीवान आइम एमके एंग वाचिंग टेक ओफिस और इस वीडियो में बात करने माले लेटेस्ट अप्डेटर वर्जिन पिक्सल प्लस ईवाई की बारे में जो की हमारे रेटमी के नोट 4 डिवाइस के लिए अवेलबल है जैसे फिला हम कुछ टाइम से यूज कर र प्रफोर्मेंस जहां पर आप देख सकते हो कि मेंटेनर का आपको नेम देहनी को मिल जाता है पिक्सल प्लस ईवाई का जो वर्जन है वह है 1.4 है जो कि एक ओफिसल बिल्ड है डिवाइस का जो कोड़नेम है मिड़ो वह आपको दिखाई देता है एंड़ा 10 का सपोर्ट यह किया गया है जो कि अभी काफी ज़्यादा पॉपलर हो रहा है वह यह पर आपको जो बाके दर बिल्ड नमबर वह गया देहनी को मिल जाते हैं बैक यूट चलते हैं आपको मिलता है सिस्टम जहां पर एडवांस ऑप्शन और सिस्टम अप्डेटर भी प्रवाइट किया गय क्योंकि यह by default अभी disabled है तो आपको enable करना पड़ेगा इस्क्रीन सूट का benefit मिलता है जहां पर आप triple finger का use करते हुए pixel experience का benefit दिया गया है इस्क्रीन सूट का feature वह भी आपको यहां पर देहनी को मिल जाता है जो कि आप कुछ इस तरीके से click करके जो ले सकते हो तो अगर हम यहा यहां पर एक plus point मिल जाता है longer screen support क्लिक करने का और यहां पर आप देखसे तो हलका सा round टेहनी को मिलता है जो कि अच्छा देखने में लगता है मुई पिसका volume panel का आप देखसे तो look बिल्कुली change है अगर हम इसके setting के उपर tap करते है तो कुछ इस तरीकी से देखने को मिलता है यहां पर see more गरते हैं इसका setting है जो open हो जाता है जिसके जो volume का slider है यह भी बिल्कुली अलग और different technique को मिलता है EY में जो कि मुझे काफी ज़्यादा पसंद आया यहां पर by default आप कोई snapdragon के camera मिलता है बट आप gcam चाहो तो use कर सकते हो यहां पर font और icon काफी ज़्यादा large लगा बाइड डिफॉल्ट जो कि अच्छे तरिके से काम करता है वहीं अगर फिंगर्प्रिंट के response की बात करें तो फिंगर्प्रिंट का response भी है जो मुझे काफी अच्छा लगा है और one time में काम कर जाता है जैसा कि पाके अच्छे इन्ड़ाइटेन के रों perform करते हैं अगर आप वीडियो दो आपको जो notification मिल सके और आपको से जो watch करके benefit वहीं पर आगे क्यों आते है sound की effect के उपर तो आपको यहां पर देहने को मिल जाता है यहां पर आपको wallpaper and style दिखाई देते हैं जहां पर वालपेपर के option आपको दिखाई देते हैं जहां पर पिक्सल का सिर्फ और सि के साथ आपको बागे other extra wallpaper भी देहने को मिलता है तो काफी अच्छा खासा option आपको मिल जाता है wallpaper का session का लेकिन अगर हम हम home screen पर आते हैं तेक और नया option आपको मिलता है wallpaper का जहां पर कई सारे पिक्सल के wallpaper प्रोवाइड किये गए हैं जिसमें से मैं एक अभी फिलाल apply कर आपको देहने को मिलता है लेकिन यहीं पर एक plus point से दूसरा minus point भी देहने को मिलता है वो हमारे net safety को लेकर यानि आपको banking का app यूज करने में problem आने वाला है आप यहाँ पर यूज नहीं कर पाऊगे अगर आपको gaming करना है या पर नॉर्मल यूज करना है banking का app यूज नहीं करने है तेरो मैं आपको suggest कर सकता हूँ लेकिन अगर आप banking यूज कर रहे हो तो आपको पैग्राउंट ब्लर होगता है या अगरे आप यहाँ ब्लर होया पर आपको ट भागड़ाउंग करने पर नियूर्म पर यहाँ आप यहाँ ब्लर हो जाता है तो यह पो दहने को मिलता है टोकल ट्रो करने पर बैग्राउंड बलर होता है और यहां पर जो कंटिन्यू का जो नोटिफिकेशन रन कर रहा है इनके बीच में आप जो गैप देख पा रहे हो न यह आपको Android 11 से लिया गया है जो कि देखने में काफी ज़्यादा अच्छा लगता है वह में पर स्क्रीन रिकॉर्डर भी प्रवाइट किया गया है जो Android 11 का है जहां पर आपको इंटरनल और माइक्रोफोन भी रिकॉर्ड करने का फीचर मिल जाता है जहां पर आप 20 MBBS तक है जो कर सकते हो और जैसे हम इससे स्टार्ट कर देते हैं स्टार्ट नाव पे आप देखो है कि आ अगर आप इसका रिकॉर्डर यूज करोगे तो आपको लैग हलका सा फील होगा लेकिन जो रिकॉर्डिंग होके आउट्पूट निकल के आता है उसमें मुझे लैग देहने को नहीं मिला है तो मैं यह रोम काफी परफेक्ट मानूँगा प्रफोर्यंस वाइज, प्रफेक्ट होता रहता है बट कॉलिंग से रिगार्डिंग कोई भी इस नहीं आया है वीडियो कॉल Android 10 पर भी तक फिक्स नहीं हुआ है तो वो भी आपको देहने को नहीं मिलता है यहां पर बैंकिंग के आप में आपको प्रॉलम मिलेगा कि को नेट सफटी पास नहीं है तो यह दो तीन चीज़ों को अगर आप मैनेज कर सकते हो तो यह रोम आपको काफी अच्छा बैटेव का परफोर्मेंस और बाखी चीज़ा प्रॉइड करने वाला है तो I hope so guys कि मैंने आपको दे दिया एक complete detail इस रोम के बारे में अब आप मुझे comment करके बताना कि रोम आप आप इसे try करना चाहोगे या फिर नहीं कोई question से doubt है आप ask कर सकते हो या आप हमारे टेलेग्रांग को एक ग्रूप पर join हो सकते हो तो guys मिलते हैं निक्स टूडियो में तब तक लिए